नमस्कार, सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हूं भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक, सामुद्रिक विज्ञान का ये अंक अपने ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी मेल हथेली, आप पुरुष जातक हैं और आपकी रियल हथेली मेरे सामने विवेचना के लिए आई हुई है। एक चीज देखिएगा, आपकी हथेली का जो ये हिस्सा है जिसको हम केतु का पर्वत कहते हैं, और केतु को ज्योतिष में मोक्ष का कारक माना गया है और ये आपके कलेक्टिव कर्माज को भी दिखाता है। आपका पिछले जन्म में क्या कर्म थे, आपका प्रारब्ध कैसा आपका साथ देगा और आपका आने वाला जन्म कैसा होगा, ये इस चीज को भी दिखाता है। फिलहाल देखें तो इसमें स्पष्ट रूप से जिसको वास्तविक रेखाएं कहते हैं, दो ही लकीरें हैं। इसका मतलब है कि अपनी खुद की मेहनत और खुद के परिश्रम से ही आप अपनी जीवन काल में अच्छी सफलता की प्राप्ति करेंगे। अगर आप कहीं ये सोचेंगे कि किसी की मेहरबानी से, किसी के सहयोग से मैं जीवन में बहुत बड़ा आदमी बन जाऊं या बड़ी सफलता की प्राप्ति कर दूं, तो ये आपकी गलतफहमी होगी। दूसरी बात है, यहाँ पे आप देखेंगे जहां से जीवन रेखा और आपकी मस्तिष्क रेखा शुरू हो रही है, इस प्रकार की आकृति बन रखी है और यहाँ पे दो लकीरें हैं। इसका मतलब है कि जीवन काल का जो प्रारंभिक दौर है उसमें कहीं ना कहीं उतार चढ़ाव, संघर्ष की स्थिति दिखाई दे रही है। लेकिन आगे चलकर अब यहाँ पे शुक्र प्रभावी होता है। शुक्र की ये स्थिति आगे चलकर कब, मानी ठीक 42 ईयर से, 42वें वर्ष से आप अपने जीवन काल में हर सुख का भोग करेंगे और हर सुख को पाने बैठ जाएंगे, ये आपकी हथेली स्पष्ट रूप से कह रही है। लेकिन 42वें वर्ष तक आपको तीन चीजों से बचना है। किन तीन चीजों से बचना है? एक तो जल्दबाजी में आकर कोई बहुत बड़ा निर्णय नहीं लेंगे। दूसरी बात है कि उतावलापन नहीं दिखाएंगे। तीसरी बात है कि भावनाओं के वशीभूत होकर भी कोई बड़ा निर्णय नहीं लेंगे। और जहां तक संभव हो आप 42 ईयर तक <coughs> मानी 41 ईयर तक अगर व्यवसाय ना करें तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। अगर व्यवसाय करना ही है तो साझेदारी में कभी काम ना करें। वैसे बयालीसवें वर्ष से पहले आपके जीवन में व्यवसाय नहीं दिख रहा है, आपकी हथेली में व्यवसाय में बहुत बड़ी प्रगति नहीं दिखाई दे रही है। और बयालीसवें वर्ष से चीजें बेहतर दिखाई दे रही है, क्योंकि उसके बाद आपकी हथेली का सबसे बड़ा जो राजयोग है, बुद्धादित्य राजयोग, वो यहाँ पे दिखाई दे रहा है, यहाँ पे उभरता हुआ दिख रहा है और इसका फायदा आपको जबरदस्त रूप में मिलेगा। ये आपकी हथेली की बहुत अच्छी चीजें हैं। एक चीज और बताऊंगा, फिर आपके सवालों पे आता हूं। यहाँ पे आप देखेंगे तो आपका जो ये ऊपरी मंगल है, ठीक है ना, उच्च मंगल जिसको कहते हैं, एक शानदार स्थिति में है। आप खुद देख लीजिएगा, ये इतनी शानदार स्थिति में है, इतना बढ़िया दिखाई दे रहा है, इसकी रंगत भी बहुत अच्छी है। ये बताता है कि आप जीवन काल में कितनी भी परेशानी में आ जाएं, समस्या में आ जाएं, लेकिन अपने आप को हार नहीं मानेंगे, लगातार लगे रहेंगे, जूझते रहेंगे और नेचर भी बड़ा अलबेला आपका रहेगा। दूसरों की सेवा, दूसरों के साथ खड़े होने वाले, दूसरों की मदद करने वाले ऐसे व्यक्ति भी आप हैं। हाँ, एक भी दिखाता है कि अपने कामों पर लगे रहेंगे मुस्तैदी से और कहीं ना कहीं जीत कर ही दम लेंगे। ये आपकी हथेली का मंगल कह रहा है। ये आपके एनर्जेटिक स्वभाव को दिखाता है, आप किसी भी परिस्थिति में हार न मानने वाले व्यक्तित्व को दिखाता है और यही मंगल आपको जीवन में बड़ी तरक्की की ओर भी ले जा रहा है। ये स्थितियां यहाँ पे दिख रही है। अब आपने पहला प्रश्न पूछा है, मेरे इष्ट देव कौन है। यहाँ पे स्पष्ट तरीके से देखें, ये आपकी हृदय की रेखा है, ये आपकी मस्तिष्क की रेखा है, ये आपकी जीवन की रेखा है और यहाँ से निकलती हुई ये आपकी करियर और धन की रेखा है। यहाँ पे आप देखेंगे तो एक अर्ध विकसित एम का आकार बना हुआ दिखाई दे रहा है। इसका मतलब है कि जो आपके पंच तत्व हैं, पंचभूत जिन्हें हम कहते हैं, जिनसे आपका शरीर बना है, फाइव एलिमेंट, उसके अनुसार अगर हम देखते हैं आपके शरीर के जो अष्ट चक्रों में से सात मेजर चक्र हैं, आपकी जो पांच ज्ञान इंद्रियां हैं, पांच कर्म इंद्रियां हैं, आपका अगर हम देखें पंचकोश है, आपका नवद्वार है, इन सबको मिला के देखें तो आपके जो इष्ट देव हैं वो भगवान शंकर हैं, देवादिदेव महादेव है, और जो आपकी अधिष्ठात्री देवी है वो प्रकृति की देवी माँ पार्वती हैं। चाहे आप दुर्गा की पूजा करें, चाहे काली की पूजा करें, चाहे आप किसी भी भगवती की पूजा करें नौ रूपों में, वो आपकी जो है अधिष्ठात्री देवी है। और ये बात निश्चित है, जितना ज़्यादा समर्पण रहेगा जीवन में उतनी दिव्यता और उतनी भव्यता की आपको प्राप्ति होगी। दूसरा, आप यहाँ पे लिख रहे हैं मेरा संघर्ष कब खत्म होगा। देखिएगा यहाँ पे अगर हम शुक्र के हिसाब से देखते हैं तो आपको जीवन काल के ठीक इकतालीसवें वर्ष के लास्ट तक संभल कर चलना होगा। तब तक ये जीवन काल में संघर्ष को देता रहेगा, चाहे कम दे चाहे ज्यादा दे। और अगर आपने जल्दबाजी में, भावनाओं में आकर और उतावलेपन में बड़े निर्णय ले लिए तो धन हानि भी ये कराएगा। आपको व्यवसाय भी बड़ा सोच समझकर करना चाहिए। इस दौरान व्यवसाय में ये नुकसान भी दे सकता है। और यदि आप व्यवसाय करते भी हैं, बिजनेस करते भी हैं, तो पार्टनरशिप में कार्य न करें। और ये बता रहा है कि खूब मेहनत के बाद ही आपके पास धन आएगा। और खासकर जीवन में धन कमाने की जो स्थिति है वो थोड़ी सी लेट बन रही है। हाँ, बयालीसवें वर्ष से चीजें बेहतरीन होती हुई दिखाई दे रही हैं। खासकर बयालीसवें वर्ष से चीजें बेहतरीन हैं, अच्छी यहाँ पे दिखाई दे रही हैं। लेकिन जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी, पीठ का दर्द है, घुटने का दर्द है और कमर की प्रॉब्लम है, इसकी संभावनाएँ दिख रही है। तो इसके लिए योगा है, प्राणायाम है, इन चीज़ों को करें तो आपके लिए बहुत अच्छा यहाँ पे रहेगा। अब आप चौथा तीसरा सवाल पूछते हैं, मेरे लिए कौन सा बिजनेस सही है। आपकी हथेली तो इकतालीसवें वर्ष के लास्ट तक आपके लिए बिजनेस नहीं बता रही है कि बिजनेस नहीं है आपके लिए, लेकिन करते भी हैं तो साझेदारी में न करें, खुद करें तो आपके लिए अच्छा रहेगा। अब आपने पूछा ही है कि कौन सा रहेगा तो उसका भी उत्तर दे देते हैं। यहाँ पे देखेंगे आप, ये आपकी जीवन की रेखा है। परिवार के प्रति समर्पण की भावना दिखाई दे रही है, केयरफुल व्यक्तित्व दिखाई दे रही है और जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी वैसे वैसे जीवन पर इसका अच्छा प्रभाव पड़ेगा। यहाँ से एक रेखा केतु की ओर जा रही है, लेकिन चंद्रमा का इसमें सबसे ज्यादा प्रभाव पड़ रहा है।
तो बिजनेस का अगर हम मामला देखते हैं तो फूड बिजनेस, खाने पीने का जो बिजनेस होता है वो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, या एक्सपोर्ट इंपोर्ट का जो बिजनेस है वो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, या सफ़ेद चीज़ों का जो बिजनेस है वो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। तो यहाँ पे बिजनेस के लिए ये चीज़ें बेहतरीन दिखाई दे रही है। आप चौथा सवाल लिखते हैं, बिजनेस में मुझे बहुत घाटा हो चुका है बीते कुछ सालों में, अभी भी कुछ अच्छी स्थिति नहीं है, इसका क्या कारण है? देखिएगा आपके हथेली में दो चीज़ें बहुत खराब दिखाई दे रही हैं। सबसे पहले देखेंगे तो यहाँ से एक रेखा निकल करके इस तरफ जा रही है और यहाँ पे करियर और धन की रेखा को काटते हुए दिखाई दे रही है। दूसरी बात देखें तो यहाँ से सूर्य रेखा को भी काट रही है और सूर्य रेखा भी इस प्रकार से जो है यहाँ पे कटती हुई दिखाई दे रही है। तीसरी बात अगर हम देखें तो हथेली में जालनुमा कुछ चीजें बन रही है। जब ये राहु की स्थिति आती है इस प्रकार की कि सबसे पहली मुश्किल ये होती है कि ऐसे में कदम कदम पर व्यक्ति को मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। पैसे रुपए को लेके, रोटी रोजगार को लेके, आजीविका को लेके हर जगह व्यक्ति को भयंकर संघर्ष का सामना करना पड़ता है। और ये फिर मानसिक तनाव देती है, रिश्तों पर प्रभाव छोड़ती है और ऐसी स्थिति में या तो धन हानि होती है व्यक्ति की, या व्यक्ति नौकरी कर रहा हो तो नौकरी छूट जाती है, या नौकरी में अनबैलेंस स्थिति आ जाती है। व्यक्ति ऐसे में व्यापार कर रहा होता है तो व्यापार में घाटा हो जाता है या व्यापार बंद हो जाता है। और कई बार ऐसी स्थिति होने पर व्यक्ति कर्जे के तले दब जाता है, कर्जे के दलदल में फंस जाता है और वहां से उभरना काफी मुश्किल हो जाता है। अगर ये भी नहीं हुआ है किसी व्यक्ति के जीवन में तो व्यक्ति जो है वाद विवाद में फंसता है और फिर कोर्ट कचहरी का मामला उसको झेलना पड़ता है, या कोई उसको मनी चीज़ें बेहतर नहीं रहती हैं। अगर ऐसा भी नहीं हुआ है तो फिर व्यक्ति को रहस्यमयी बीमारी पकड़ती है जो लंबे दौर तक चलती है। तो आपको अगर घाटा हुआ है, स्थिति कर्जे नुमा है या बहुत अच्छी नहीं है, तो राहु ऐसे में प्रभाव दे रहा है। फिर ये शरीर में कोई प्रभाव नहीं देगा या कोर्ट कचहरी का मामला नहीं बनाएगा। तो ठीक है, अभी थोड़ा जूझते रहे और इसका उपाय करें। दूसरी बात, यहाँ पे जो ये जाल बन रहा है, इसका प्रभाव आपके जीवन के पांच आयामों पे पड़ता है। सबसे पहला प्रभाव पड़ता है आपके मन और आपके मस्तिष्क पे। कहीं ना कहीं जीवन उलझन में फंस जाता है। आप कई बार कंफ्यूजन में आ जाते हैं, आप दुविधा में आ जाते हैं और आपकी जो निर्णय लेने की ताकत है वो क्षीण होने बैठ जाती है। पता नहीं चलता है कि किस तरफ जाना चाहिए और क्या करना चाहिए। दूसरा इसका प्रभाव आपकी आर्थिक सेहत पे पड़ता है। आप आर्थिक रूप से हमेशा कमजोर और बीमार होते हैं। तीसरा इसका प्रभाव आपके स्वास्थ्य पे पड़ता है, चाहे वो शारीरिक स्वास्थ्य हो, चाहे वो मानसिक स्वास्थ्य हो, कहीं ना कहीं इसमें विकार आने की संभावना ज़्यादा रहती है। चौथा इसका प्रभाव आपके रिश्तों पे पड़ता है, खासकर दाम्पत्य जीवन का रिश्ता, परिवार का रिश्ता और कुटुंब का रिश्ता। इन रिश्तों का जो चरम सुख का भोग है उसके बीच में परिस्थितियां खड़ी हो जाती हैं और व्यक्ति इन परिस्थितियों से जूझता है। पांचवा और सबसे बड़ा प्रभाव आपकी डेवलपमेंट और आपकी प्रोग्रेस पे पड़ता है। जो आपका सफलता का स्तर हो जाना चाहिए वो सफलता का स्तर धीरे धीरे नीचे की ओर गिरने बैठ जाता है। इसके लिए आपको एक वनस्पति स्नान दिया जाएगा, उसकी छोटी सी प्रक्रिया है, उसको जरूर करें, आपको बहुत अच्छा लाभ होना शुरू होगा। लेकिन लाभ तब होगा जब आप मन से करेंगे, एकाग्रता से करेंगे और उसी विधि से करेंगे जिस विधि से मैं दूंगा, तो निश्चित तौर पे जो है आपको इसका फायदा मिलेगा। यहाँ पे ये जो सूर्य की रेखा होती है ये बहुत अच्छी होती है क्योंकि ये राहु से निकली हुई होती है। इसका मतलब होता है व्यक्ति बहुत तेज होने वाला है, बहुत बुद्धिमान है और अपना काम एन केन प्रकारेण निकलवाने में माहिर होगा। इस व्यक्ति का समाज में उच्च लोगों के साथ उठना बैठना होगा, वो लोग भी जातक को यूज करेंगे और वक्त आने पर आप भी अपना काम निकलवाने में माहिर होंगे। ये लकीर इस चीज को दिखाती है। लेकिन जब मारक राहु इसको काट देता है तो इसका जो प्रभाव है वो खत्म हो जाता है। सूर्य पे जब इस प्रकार का त्रिकोण बनता है तो ये धन को दिखाता है, लेकिन जब ये काटता है तो व्यक्ति कितना भी प्रयास करे उसको उसके प्रयासों का सम्मान नहीं मिल पाता है, वो प्रयास सफल नहीं हो पाते हैं। व्यक्ति जो मेहनत कर रहा होता है, जो परिश्रम कर रहा होता है, उसका जो पूरा श्रेय है, जो पूरा क्रेडिट है, वो व्यक्ति को नहीं मिल पाता है।
तीसरी चीज, व्यक्ति के अंदर जो क्वालिटी होती है, व्यक्ति के अंदर जो योग्यता होती है, उस तरह से चीजें उभर कर नहीं आ पाती हैं, निखर के नहीं आ पाती हैं। ऐसे में एक सहजता से, एक सरलता से व्यक्ति को रास्ता नहीं मिल पाता है। और दूसरी बात है कि इस कटकटाव की स्थिति बताती है कि आप जीवन काल में कुछ बदलाव करने वाले हैं, अपने कार्य क्षेत्र में बदलाव करने का प्रयास भी कर रहे हैं। यहाँ पे मछली का चिन्ह आपको प्रसिद्धि दिलाता है, लेकिन यहाँ से राहु ने काटा हुआ है, यहाँ से सूर्य पे कटकटाव की स्थिति है, तो इस मछली का फायदा भी आपको नहीं मिल पाता है। तो इस चीज को ठीक करने के लिए एक दिव्य सूर्य क्रिया है। आपको विधिवत तरीके से चार से छह महीने तक ये सूर्य क्रिया करनी ही करनी है। ऑडियो के माध्यम से दे रहा हूं, जरूर करें, आपको बड़ा लाभ होगा। आप पांचवा सवाल लिखते हैं, मुझे धोखा बहुत मिलता है, गुप्त शत्रु बने रहते हैं। इसका कारण आपका राहु है और आपका सूर्य का कटकटाव की स्थिति ही है। ये गुप्त शत्रु पैदा करते हैं और कहीं ना कहीं आपको नीचे गिराने की कोशिश होती है। तो इसके लिए राहु का उपाय दे रहा हूं, उसको जरूर करें, आपको लाभ होगा। फिर से आपकी हथेली पे चलते हैं। यहाँ पे अगर हम रेखाओं की बात करें तो ये आपकी हृदय की रेखा है जो सीधा बृहस्पति से मिलती हुई दिखाई दे रही है। इसका मतलब है कि आने वाले समय में ठीक बयालीसवें वर्ष के बाद से चाहे आप व्यापार करें, चाहे आप नौकरी करें या कोई और भी काम करें, समाज में एक श्रेष्ठ जीवन व्यतीत करेंगे, ये लकीर बताती हुई यहाँ पे नजर आ रही है। आपकी मस्तिष्क रेखा यहाँ से निकल रही है, थोड़ा ये बता रही है कि दूसरों की बातों में आकर या दूसरों से के द्वारा लिया गया निर्णय उसको न माने, बल्कि अपना खुद का एनालिसिस करे, अपनी खुद की सोच को डेवलप करे, तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। दूसरी बात, आपकी मस्तिष्क रेखा बताती है आप बहुत ज़्यादा सोचने वाले व्यक्ति हैं। ज़्यादातर आप हमेशा कल्पनाओं में डूबे रहते हैं और कभी-कभी आपका जो मन है वो भी एकाग्रचित कम हो पाता है, लेकिन आने वाले समय में आप बहुत बड़ी सफलता, श्रेष्ठ सफलता अर्जित करेंगे, ये भी दिखाई दे रही है। लेकिन आपका जो मन है वो फिर भी कल्पनाओं में ज़्यादा रहेगा, ये भी यहाँ पे स्पष्ट दिख रहा है। जीवन रेखा के बारे में मैंने पहले ही आपको बता दिया है।
अब यहाँ पे करियर और धन की रेखा देखें तो ये बहुत अच्छी है। आने वाले समय में, और समय है आपका बयालीसवें वर्ष के बाद से, बयालीसवें वर्ष से अगर हम कहें तो बयालीसवें वर्ष के मिडिल से आप देखेंगे आपकी एकाएक प्रतिष्ठा और आपका धन बहुत अच्छी स्थिति में आने वाला है। ये आपको बहुत अच्छी स्थिति में ले जाने वाले हैं। वहीं सूर्य रेखा के बारे में मैंने पहले ही बता दिया है। एक आपकी हथेली में व्यापार की रेखा भी दिखाई दे रही है, जिसे बुध की रेखा कहते हैं। ये आयु को बढ़ाने वाली रेखा कहलाएगी, सफलता को दिखाने वाली रेखा कहलाएगी और व्यवसाय में आने वाले बयालीसवें वर्ष से बड़ी तरक्की को दिखा रही है। और कहीं ना कहीं बोलने के ढंग के कारण भी आप अपने जीवन काल में धन कमाएंगे, लेकिन थोड़ी सी पेट की समस्याओं से भी आपको जीवन में जूझना पड़ेगा, तो इसका आप ध्यान रखेंगे। यहाँ पे ये चीज एक और चीज बता रही है कि देखिएगा आपको जीवन में यात्राओं का भी अच्छा खासा लाभ मिलेगा। ये रेखा आपकी जैसे जैसे दृढ़ होती जाएगी, जैसे जैसे अच्छी होती जाएगी, आपके भाग्य में वृद्धि करेगी। कहीं ना कहीं आप बहुत ज़्यादा भाग्यशाली हो जाएंगे। ऐसी स्थिति आएगी इस रेखा की वजह से कि आपका कोई काम नहीं रुकेगा, कहीं ना कहीं से व्यवस्थाएं हो जाएंगी और आपका काम चल जाएगा। हाँ, थोड़ा संतान को लेकर हल्की फुल्की परेशानियां रहेंगी, कारण कुछ भी हो। जैसे आपने यहाँ सारा कुछ जमा दिया और पुत्र विदेश में सेटल हो गया, इस प्रकार की चीजें जो है ये रह सकती हैं, लेकिन हल्के फुल्के तौर पे। वैसे दूसरों का सहयोग इस रेखा की वजह से आपको अच्छा मिलेगा। ये उंगली अगर हम देखें तो पूरी तरह से झुक रखी है इस उंगली की तरफ। निश्चित तौर पे धार्मिक भावनाएं आपके अंदर बहुत अच्छी रहेंगी और ईश्वर में पूर्ण विश्वास रहेगा। ये बहुत अच्छी है लेकिन हल्की झुक रही है, तो कुछ ज़्यादा मेहनत और परिश्रम करने के बाद ही चीज़ों में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। ये यहाँ पे इस तरह से झुक रही है मिडिल फिंगर की तरफ, तो यश पाने की इच्छा, नेम फेम पाने की इच्छा और अपने कार्यों में विस्तार हो जाए, उसका फैलाव हो जाए, इसकी इच्छा भी बहुत अच्छी रहेगी। यहाँ पे बृहस्पति की उंगली से बड़ी है और मिडिल फिंगर से छोटी है। निश्चित तौर पे रिस्क लेने की ताकत रहेगी, चीज़ों में जोखिम उठाने की ताकत रहेगी और इसमें कहीं कोई नुकसान हो भी जाए तो गिर कर पुनः उठने की ताकत भी रहेगी, जिसको हम हिम्मती स्वभाव कहते हैं। ये आपकी हथेली में दिखाई दे रहा है। ये कहीं ना कहीं सीधी खड़ी है और इसके पहले पूर्व तक पहुंच रही है। ये बहुत अच्छा है। आने वाले समय में ये बता रहा है कि निश्चित ही आप एक उत्कृष्ट व्यापारी बनेंगे। अगर कहीं ना कहीं आपने व्यापार को छोड़ दिया किसी कारणवश और नौकरी शुरू कर दी, चाहे वो सरकारी हो चाहे वो जो है प्राइवेट हो, आप एक अधिकारी लेवल के व्यक्ति रहेंगे फिर भी। और जीवन में हमेशा उच्च वर्ग का व्यक्तित्व रहेगा। आप अपने जीवन काल में बुध के कारण श्रेष्ठ और सफलता की प्राप्ति करेंगे और दो कारणों से आपको जीवन में बड़ी सफलता मिलेगी। एक तो अपने बल पर, अपने बलबूते कुछ करने वाला जो गुण आपके अंदर है वो आपको बड़ी सफलता दिलाएगा। और दूसरा, आपके अंदर जो ये कम्युनिकेशन स्किल्स डेवलप हो रही है, ये आपको बहुत बड़ी, जिसको बहुत श्रेष्ठ सफलता कहते हैं, वो दिलाने वाले हैं। ये इस स्थिति को दिखा रही है। आपकी उंगली अपने स्वस्थान पर लंबवत और सीधी खड़ी है। इसका मतलब है आप स्वयं उद्यमी तो हैं ही, कुछ ऐसे करने की फितरत में भी हैं जिन अच्छे कार्यों के लिए लोग आपको सदैव याद रखें। ये भी चीजें आपकी हथेली में स्पष्ट दिखाई दे रही है। बहरहाल अगर हम शुक्र का पर्वत देखते हैं तो पीछे की ओर ये ज्यादा झुका हुआ, घूमने फिरने के बहुत ज्यादा शौकीन रहेंगे। अपने को मेंटेन रखना, अपनी पर्सनालिटी पर ध्यान देना, अपने को सज संवार कर रखना, ये चीजें ज्यादा रहेंगी और नई चीजों के प्रति रुझान रहेगा, चाहे नए प्रकार का फैशन हो, नए प्रकार के कपड़े हो या नई प्रकार की कोई टेक्नोलॉजी हो। भौतिक सुख सुविधाओं की तरफ बहुत ज़्यादा रुझान रहेगा आपका, ये भी दिखाई दे रहा है, चाहे लग्जरी जीवन हो या अल्ट्रा लग्जरी जीवन हो। ये स्थिति आपको बयालीसवें वर्ष से आपके जीवन में बड़ी तरक्की देगी। थोड़ा कंफ्यूजन, उलझन और दुविधा अभी ढाई वर्षों तक दिखाई दे रही है, तो दिव्य योग ध्यान क्रिया दे रहा हूं, उसको जरूर करें, आपको लाभ होगा। आपका बृहस्पति यहाँ पे शनि की तरफ देख रहे हैं। परिवार को लेके कुछ चिंताएँ रह सकती हैं या छोटी-मोटी समस्याएँ उभर सकती हैं। और बृहस्पति यहाँ से कमजोर स्थिति में आ रहा है, जो धन का ग्रह है, साधारण अवस्था में बैठ गया है और इस अवस्था में ये आपके अंदर थोड़ी सी साधारणता देते हुए दिख रहे हैं, सामान्य व्यक्तित्व की ओर आपको ले जा रहे हैं। तो इसके लिए जो है गुरु की सेवा जरूर करें।
इसके कारण ये ठीक होगा। यहाँ पे देखेंगे तो ये आपका शनि का पर्वत है, यहाँ से बहुत ज़्यादा उभर उब गया है, उभर गया है, फूल सा गया है। इसका बहुत ज़्यादा फूलना अच्छा नहीं माना जाता है। एक तो ये सुबह उठने में आलस्य देता है, दूसरा गांधीर्य व्यक्तित्व तो बनाता ही, ये अच्छी चीज़ है, लेकिन बेवजह की तनाव देता है या कुछ ना कुछ ऐसी वजहें बना लेता है जो जीवन में तनाव की स्थिति पैदा करता है। ये ज़्यादा नीचा होना ये दिखाता है कि व्यक्ति किसी के लिए अपनी जान तक दे दे, फिर भी उसको धोखा मिलता है। कोई डायरेक्ट ना नुकुर नहीं करता, लेकिन बहाने मारता है, तो व्यक्ति को जो है धोखे मिलने शुरू हो जाते हैं। सूर्य का कमी होना बताता है, जो मैंने अभी आपको बताया है। छोटा काम भी करेंगे तो नीम फेम पाने की इच्छा रखेंगे। बुध भी थोड़ा हल्का वीक हो रहा है। हरी सब्जी, हरे हरे फल और हरी दालों का आप सेवन करें तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। इसके बारे में मैं पहले ही बता चुका हूँ। चंद्रमा को ठीक करने के लिए भगवान शिव की जरूर पूजा करें। बाकी आपकी हथेली में सारी कुछ चीज़ें बहुत अच्छी हैं। मैं तीन से चार चीज़ें आपको दे रहा हूँ, इसको जरूर करें, आपको बहुत बड़ा लाभ होगा। एक तो वनस्पति स्नान, एक दिव्य सूर्य क्रिया, एक दिव्य योग ध्यान क्रिया, ये क्रियाएं हैं केवल, ये जरूर करें। और एक मैं शनि का उपाय दे रहा हूं आपको, तो इसको भी जरूर करें, आपको बड़ा लाभ होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।